तो आइए, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का 18.1 की एक नई अपडेट में। जैसे कि अगर आपने इस poshan Tracker App की नई अपडेट 18.1 को अपडेट नहीं किया है तो प्ले स्टोर में जाके इस 18.1 को अपडेट ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आप लोग इसको अपडेट कर लेते हैं तो आपका जो डैशबोर्ड है वो कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। जैसे कि इस अपडेट में आप लोगों के लिए तीन अपडेट आया है। पहला अपडेट कि जो पिछला वर्जन 18.0 आया था उसमें एक नया डैशबोर्ड आप लोगों को देखने को मिला था। फिर से इस 18.1 में भी आप लोगों को एक नया डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा। और दूसरा जो अपडेट है आप लोगों को यहाँ पे कोड ऑप्टिमाइजेशन, यानी कि आपका जो आंगनबाड़ी केंद्र का कोड है, केंद्र संख्या है, वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो आगे इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि जो poshan Tracker App 18.1 आप लोगों का इस प्रकार से अपडेट आया है तो आपको कहाँ पे कौन सा मॉड्यूल ऐड किया गया है और कौन सा मॉड्यूल यहाँ से हटाया गया है, इसके बारे में आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। तो वीडियो को आप लोग पूरा जरूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप अपना छोटा भाई समझ के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि अगर आप लोग poshan tracker App 18.1 अपडेट कर लेते हैं तो आपको बेनिफिशरी ऐड करने के लिए या बेनिफिशरी लिस्ट देखने के लिए आपको इस कैटेगरी को ओपन करना होगा। इसको आप लोग ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज खुल के आ जाएगा, जिसमें कि किस मॉड्यूल में कितने लाभार्थी ऐड हैं वो सारे ऑप्शन आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, फिर से हम बैक आ जाते हैं। यहाँ पे आप लोग डेली ट्रैकिंग का जो ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पे आप लोगों को डेली ट्रैकिंग का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आप अपने केंद्र का स्टेटस और बच्चों की उपस्थिति वगैरह यहाँ से आप लोग भर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो नीचे आपका जो भी बच्चा आपके poshan Tracker App में ऐड रहेगा वो सभी लिस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप लोग यहाँ से उसका अटेंडेंस बना सकते हैं। ठीक है, फिर से यहाँ पे हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पे हम होम विजिट वाले पे क्लिक करेंगे। होम विजिट पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपका जितना भी होम विजिट आज के लिए रहेगा वो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप लोग क्लिक करके होम विजिट को सबमिट कर सकते हैं और यहाँ पे आपने कितना होम विजिट किया है वो आप लोग देख पाएंगे। और उसके बाद जो छूटा हुआ होम विजिट होगा आप लोग यहाँ पे आके देख सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोगों को ये मॉड्यूल में जो जो जानकारी दे रहा हूँ आप लोगों को ध्यान से देख लेना है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अब आगे। जैसे कि यहाँ पे एक मॉड्यूल को ऐड किया गया है माइग्रेट लाभार्थी। तो देखिए इसके बारे में मैंने आपको कल के वीडियो में थोड़ी सी गलत इन्फॉर्मेशन दे दी थी, जिसके लिए मैं आप लोगों से क्षमा प्रार्थी हूँ। मैंने आप लोगों को इसके बारे में बताया था कि यहाँ से किसी गर्भवती महिला को माइग्रेट करके धात्री महिला में भेज सकते हैं। तो ये मॉड्यूल उस काम के लिए नहीं है, इसके लिए मैं आप लोगों से क्षमा चाहता हूँ। ये जो मॉड्यूल दिया गया है, जैसे कि हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और प्रवासी लाभार्थी पे क्लिक करते हैं तो ये जो मॉड्यूल है, अगर आपके आंगनबाड़ी केंद्र की कोई लाभार्थी किसी दूसरे आंगनबाड़ी केंद्र में यानी उनके poshan Tracker App में उस लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो उस कंडीशन में आप उस लाभार्थी को अपने poshan Tracker App में ट्रांसफ़र करने के लिए इस मॉड्यूल का उपयोग कर सकती हैं। अगर आपका कोई भी लाभार्थी किसी दूसरे सेंटर में रजिस्ट्रेशन हो चुका है तो उसको आप लोग यहाँ से उस लाभार्थी को माइग्रेट करके अपने poshan Tracker App में ऐड कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे उस लाभार्थी के मोबाइल नंबर को यहाँ पे डालना होगा। जैसे कि जिस भी नंबर से वो लाभार्थी उस आंगनबाड़ी केंद्र में रजिस्ट्रेशन की हुई है वही नंबर आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद उस लाभार्थी के आधार कार्ड पे देख लेना है कि उसका आधार पे किस प्रकार से नाम है, उसको यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद आपको यहाँ पे सुरक्षित करें पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो उस लाभार्थी के मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को डालेंगे और फिर से उसके बाद वहाँ पे आप लोगों के सामने एक डैशबोर्ड खुल के आएगा। उसके बाद उस लाभार्थी का जो आधार कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ है उसको वहाँ पे डालने का ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ पे उसको डालेंगे और उसके बाद आप लोग उस लाभार्थी को वहाँ से ट्रांसफ़र इस poshan Tracker App में कर सकते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर किसी लाभार्थी का आधार सत्यापन करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद किसी लाभार्थी का नया रजिस्ट्रेशन या प्रोफाइल अपडेट या कुछ भी आप लोग उसमें करना चाहते हैं तो यहाँ से भी आप लोग रजिस्टर करें लाभार्थी वाले पे क्लिक करके कर सकते हैं। तो एक चीज़ और आप लोगों को बताना चाहूँगा कि poshan Tracker App में जो 18.0 का अपडेट आया था उसमें एक मॉड्यूल ऐड किया गया था कि thr कितने लाभार्थी को हमने दिया या कितने लाभार्थी का thr पेंडिंग है, उसका लिस्ट आप लोगों को उस 18.0 में देखने को मिल जा रहा था। लेकिन इस 18.1 के अपडेट में उस मॉड्यूल को हटा दिया गया है। तो वो काफ़ी अच्छा अपडेट था जिससे कि हम लोग thr के बारे में पूरी डिटेल्स देख लेते थे कि कितने लाभार्थी को हमने thr दिया या कितने लाभार्थी का thr पेंडिंग है। हालांकि अब आप लोगों को thr भरने के लिए यहाँ से बेनिफिशरी वाले पे क्लिक करेंगे या फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप लोग पहले जिस प्रकार से thr भरते थे उसी प्रकार से आप लोग भर सकते हैं। जैसे कि जिस लाभार्थी को thr देना है उसके नाम के ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे विकास और पोषण संबंधी विवरण जोड़े वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे पोषक हस्तक्षेप वाले पे क्लिक करके आप लोग इस प्रकार से thr कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे poshan Tracker App का ये जो डैशबोर्ड दिया गया है इस पे आप लोग क्लिक करते हैं तो आप लोगों का poshan Tracker App जो है वो बैक होके चला जाएगा, क्योंकि सर्वर के कारण आप लोगों को इस प्रकार से प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। जैसे कि यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे इस प्रकार से देखने को मिलेगा, poshan tracker app automatic back हो जाएगा। ठीक है, तो इस डैशबोर्ड में आप लोगों को होम विजिट, ग्रोथ मॉनिटरिंग और सैम मैम वाला जो ऑप्शन आप लोगों को 18.0 में शो कर रहा था वही ऑप्शन आप लोगों को इसमें भी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे लाभार्थी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लाभार्थियों की सूची खुल जाएगी। दैनिक ट्रैकिंग पे क्लिक करेंगे तो दैनिक ट्रैकिंग का जो ऑप्शन है इस प्रकार से नीचे में, नीचे से भी आप लोग यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे होम विजिट खोलेंगे तो यहाँ से भी होम विजिट कर सकेंगे। उसके बाद यहाँ पे मोर वाले ऑप्शन में जाके इवेंट वगैरह, आधार सत्यापन, लाभार्थी प्रवास, यहाँ से भी आप लोग लाभार्थी को माइग्रेट करके अपने सेंटर पे ला सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आंगनबाड़ी केंद्र की स्थिति, A W C infra, A W H profile update, A W C location, यहाँ से आके आप लोग ए डब्ल्यू सी का लोकेशन जो है वो यहाँ पे आके ऑन कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लोगों के लिए ये जो नया डैशबोर्ड है वो अपडेट करके दिखाया जा रहा है और आप लोगों को अब इसी प्रकार से काम करना है। तो आप लोगों को आज की ये वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लोग लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।